Namskar mitro, मैं Bharat Raneja अपने jyotish प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे द्वादशी तिथि के बारे में। द्वादशी तिथि को हम बारस के नाम से जानते हैं और पंचांग के अनुसार बच बारस जो है वो बहुत ही अच्छा व्रत त्यौहार माना जाता है। बारस तिथि के दिन मनाया जाता है। और भाद्रपद मास की जो बारस होती है, भाद्रपद मास की बारस यानी द्वादशी तिथि जो है, चाहे वो शुक्ल पक्ष की हो या कृष्ण पक्ष की हो, ये दोनों तिथियां बहुत ही शुभ मानी जाती हैं। भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की जो द्वादशी तिथि है उस दिन बच्छ बारस मनाई जाती है और भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की जो द्वादशी तिथि है उस दिन वामन अवतार हुआ था, इसीलिए भाद्रपद मास की दोनों तिथियां बहुत ही शुभ मानी जाती हैं द्वादशी तिथि। अब मित्रों बात करते हैं द्वादशी तिथि जो है, तो द्वादशी तिथि जो है वो नंदा तिथियों की श्रेणी में आती है। द्वादशी तिथि को नंदा तिथि कहा जाता है और द्वादशी तिथि के स्वामी जो है वो विष्णु भगवान है। और मित्रों द्वादशी तिथि रविवार के दिन हो तो ये अशुभ योग बनता है, यानी जिस दिन रविवार हो और उस दिन द्वादशी तिथि आए तो हमें कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये अशुभ योग बन जाता है और उस योग में हम कोई भी शुभ कार्य करेंगे तो वो हमारा कार्य जो है सफलता नहीं देगा, अशुभ हो जाएगा, कुछ भी अशुभ होगा, वो कार्य पूरा नहीं होगा। तो द्वादशी तिथि रविवार को हो तो ये शुभ योग नहीं होता है, हमें ध्यान रखना चाहिए। और मित्रों द्वादशी तिथि अगर बुधवार के दिन हो तो ये अमृत सिद्धि योग बन जाता है, सर्वार्थ सिद्धि योग बन जाता है, बहुत ही शुभ योग बन जाता है अगर बुधवार के दिन द्वादशी तिथि हो तो। तो आपको ध्यान रखना चाहिए, बुधवार का दिन हो और द्वादशी तिथि हो तो कोई भी शुभ कार्य करेंगे तो उसमें अवश्य सफलता मिलेगी, सभी सिद्धियों को देने वाला ये योग बन जाएगा अगर द्वादशी तिथि और बुधवार साथ में है तो। और रविवार और द्वादशी तिथि है तो हमें कोई भी शुभ कार्य नहीं करना है, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। तो मित्रों ये थी द्वादशी तिथि के बारे में जानकारी। फिर कोई नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। धन्यवाद।